नमस्कार दोस्तों, king pharmacy में आपका स्वागत है। मैं सुरेश कुमार pharmacist आपका स्वागत करता हूँ। सबसे पहले आप सभी को happy new year and new year की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। एंड न्यू ईयर के साथ साथ आप अपनी बॉडी के लिए, अपनी हेल्थ के लिए, फिट रहने के लिए दस टिप्स आप आज आपको मैं देने जा रहा हूँ, जो आप न्यू ईयर के साथ साथ फॉलो कर सकते हो। कौन कौन से वो दस टिप्स है जो आज मैं आपको बताने वाला हूँ। स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है एक्सरसाइज करना। एक्सरसाइज करने से अपनी बॉडी में क्या होता है, अपनी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन बना हुआ रहता है and muscles healthily and strong रहती है। इससे शरीर में एक्स्ट्रा कैलोरी बनी रहती है एंड फैट बर्न होता रहता है और शरीर फिट बना रहता है। सेकंड क्या है, ब्रेकफास्ट यानी कि सुबह नाश्ता करना। मॉर्निंग में सुबह उठते टाइम नाश्ता करने से अपने कहने का मतलब बॉडी में एक्टिविटी रहती है, यानी कि किसी भी कार्य करने की क्षमता रहती है। एंड दिन पूरा दिन पूरा टोटल समय आपका कोई भी माइंड लगा रहता है तो उस पर लगा हुआ रहता है। थर्ड कौन सा है, डाइट में प्रोटीन व अनाज लेना, यानी कि सुबह कहने का मतलब डाइट कर रहे हो तो आप ऐसे फ्रूट्स वगैरह का यूज करो जो प्रोटीन एंड प्रोटीन में उपलब्ध हो। उससे प्रोटीन से क्या होगा, अपने बॉडी में बार बार यानी कि भूख नहीं लगेगी एंड भूख लगने की आदत से छुटकारा हो जाएगा एंड पेट ज़्यादा देर तक भरा हुआ रहता है और अपने प्रोटीन से अपने digestion system and metabolism system अच्छा बना रहता है। एंड लास्ट यानी कि रोजाना सुबह उठते टाइम दो गिलास पानी ज़रूर पिए। पानी पीने से क्या होगा, अपनी बॉडी में यानी कि बॉडी में डेक्सट्रोज होती है होती है जो अपने डाइजेशन को अच्छा बना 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 रखती है। डाइजेशन यानी कि डाइजेशन क्या करता है, अपना मेटाबॉलिज्म को ठीक करता है, जिससे हमारे बॉडी में यानी कि मोटापन वगैरह यानी आलस वगैरह नहीं आता है। फिफ्थ, सब्जियां व फल ज़्यादा खाना चाहिए। सब्जियां व फल ज़्यादा खाने से अपने पेट की सफाई होती है, यानी कि डाइजेशन सिस्टम अच्छा बना रहता है एंड कैलोरी भी अपनी बॉडी की कैलोरी भी इंटेक इंटेक वगैरह कम होती है एंड डाइजेशन अच्छा बना हुआ होता है एंड किसी भी कार्य करने में अपनी बॉडी एक्टिव यानी कि फुर्तीली रहती है। सिक्स, मीठा कम खाएं। मीठा कम खाने से कहना मतलब अपने बॉडी में फ्रक्टोज एंड डेक्सट्रोज दो मात्रा होती है, यानी कि फैक्ट्रो शक्कर से फैक्ट्रो फैक्टराइज होता है जो हमारे शरीर में फैट की मात्रा को बढ़ाता है। मीठा खाने से शरीर में सुडौल बना रहता है जो अपने बॉडी के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। सातवां यानी कि भोजन चबा के खाना, यानी कि अपनी एक आदत अच्छी नहीं है, अपन भोजन को चबा के नहीं खाते हैं। भोजन को चबा के खाने से अपनी बॉडी में डाइजेशन सिस्टम अच्छा बना रहता है एंड मोटापा नहीं आता है। कम से कम एक कोर को तीस सेकंड तक चबाकर भोजन खाना चाहिए। ला आठवां, दिन भर में दस गिलास कम से कम पानी पिए, यानी कि दस गिलास कहने का मतलब थ्री से चार लीटर, तीन से चार लीटर आप पानी रोज़ पिए। पानी पीने से क्या होगा, अपने चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो, पानी की मात्रा यही होना चाहिए तीन से चार लीटर। इससे हमारे शरीर में टॉक्सिन निकलते रहते हैं और पेट भरा हुआ रहता है। और कम से कम नौवां है सीढ़ियों का उपयोग करें। आसपास में काम करना, जॉब कर, जॉब में जाते समय या एक मंजिल से दूसरी मंजिल पे जाते समय आप सीढ़ियों का यूज़ करें। सीढ़ियों के यूज़ करने से क्या होगा, अपनी बॉडी में एक्स्ट्रा कैलोरी होती है जो अपनी बॉडी में फैट को कम करती है। और सबसे इम्पोर्टेंट, नींद पूरी लेना। नींद पूरी लेने से यानी कि नींद एक तरह से अपन बॉडी को रिचार्ज करना, बॉडी रिचार्ज होती है, इसलिए हम रोज़ाना पूरी नींद लेना चाहिए। करीब करीब सात घंटे तो अपने को नींद लेना चाहिए, जिससे अपनी बॉडी यानी कि मूड वगैरह, मन वगैरह फ्रेश होता है एंड बॉडी एक्टिव रहती है। एंड ये दस आदतें आप छोटी छोटी आदतें हैं जो शरीर में अच्छी कैलोरी, अच्छी तंदुरुस्त बनाए रखता है, इन्हें आप नज़रअंदाज न करें एंड इन दस बातों को न्यू ईयर के साथ फॉलो करें। शायद आज आपको वीडियो पसंद आया होगा। इन वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो।